अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है that is water logging and salinity के सेम और थोर क्या है, उसके कॉजेज़, इफ़ेक्ट्स और Reclamation, यानी उसके क्या नुकसानात हैं, क्या वजूहात हैं और हम उसको किस तरह से ठीक कर सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे कि Water logging क्या है, Water logging और Salinity क्या है, पाकिस्तान में Water logging और Salinity कितनी है, Water logging के क्या कॉजेज़ हैं, उसके प्लांट ग्रोथ के ऊपर क्या इफ़ेक्ट्स हैं और हम उसको किस तरह से रिक्लेमेट कर सकते हैं, और इस सारी चीज़ को एट the end हम कंक्लूड करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि Water logging क्या है। Water logging का मतलब है ज़मीन जो है उसमें पानी की सैचुरेशन हो जाना, बहुत ज़्यादा मिकदार में पानी का किसी जगह पे अकोमुलेट हो जाना। Water logging is the saturation of soil with water, पानी के साथ ज़मीन का सैचुरेट हो जाना, ओवर पानी का हो जाना। तो Water logging हमारे पास एक ऐसी सिचुएशन है जब यूजुअली अंडरग्राउंड पानी जो है हमारे पास वो ज़मीन के ऊपर आ जाता है और ये हमारे पास ग्राउंड लेवल के ऊपर इकट्ठा हो जाता है और नदी नालों की शक्ल इख्तियार कर लेता है। अगर हम Water logging की बात करें ना, तो वो ज़मीनें जो हमारे पास दरिया या नदी नालों के करीब वाक़ होती हैं, उन ज़मीनों का Water logging के साथ अफेक्ट होने का चांस ज़्यादा होता है, या वो ज़्यादा हमारे पास Water logging से अफेक्ट होती हैं। इसी तरह दूसरी टर्म हमारे पास एक होती है Salinity, यानी water logging and salinity, थोर जिसे हम कहते हैं, कलर भी बाज़ दफ़ा इसे कहा जाता है उर्दू में। तो इसमें क्या होता है, इसके अंदर ये जैसा आप पहली लाइन में देख भी सकते हैं लिखा हुआ कि Salinity का मतलब है कि ज़मीन के नीचे जो अंडरग्राउंड पानी है ये हमारे पास एग्जैक्टली सरफेस के ऊपर नहीं आता, लेकिन सरफेस से कुछ नीचे रह जाता है। एज अ रिज़ल्ट हमारे पास सॉल्ट्स एक्यूमुलेट हो जाते हैं और वो सॉल्ट्स प्लांट्स की जड़ों के पास, रूट्स के पास एक्यूमुलेट होते हैं और इस तरह से जो हम पानी देते हैं प्लांट्स को वो उनको सही तरह से अवेलेबल नहीं हो पाता, सॉल्ट्स बहुत ज़्यादा मिकदार में मौजूद होते हैं और ये सॉल्ट्स जो हैं ज़मीन में एब्जॉर्ब भी नहीं होते और यूजुअली ये ज़मीन के ऊपर लेयर की फॉर्म में इकट्ठे हो जाते हैं और सफ़ेद कलर की एक लेयर जो है वो ऊपर बना देते हैं, जिसे हम थोर का नाम अक्सर देते हैं, सेमोथोर का टर्म उर्दू में हमने सुन रखी हुई। और इसकी वजह से किसी भी ज़मीन की प्रोडक्टिविटी जो है वो कम हो जाती है और एज अ रिज़ल्ट ज़मीन जो है वो बंजर हो जाती है और आप वहाँ पे कोई चीज़ काश्त नहीं कर सकते। पाकिस्तान के अंदर बहुत से एरियाज़ हमारे पास Water logging और Salinity यानी सेमोथोर के साथ अफेक्टेड हैं। ये यूजुअली या मेनली आप कहें तो एग्रीकल्चर सेक्टर को जो है अफेक्ट करता है, क्योंकि अगर आप बिल्डिंग्स बनाना चाह रहे हैं, कमर्शियल काम को करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए तो आप किसी किस्म की भी ज़मीन जो है वो इस्तेमाल कर लेंगे, चाहे वो वाटर लॉग सॉइल है या आपके पास Salinity वाली सॉइल है, वहाँ पे आप कोई बिल्डिंग या कंस्ट्रक्शन का काम कर सकते हैं। लेकिन अगर एग्रीकल्चरल कोई वर्क आप करना चाह रहे हैं तो वहाँ पे आपके पास क्रॉप्स जो है वो बेटरली ग्रो नहीं कर पाएंगी। क्रॉप्स सिर्फ सही सॉइल में जहाँ पे प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स मौजूद हों वहीं पे ग्रो कर पाएंगी। तो करीबन फिफ्टी परसेंट लैंड जो है हमारे पास पाकिस्तान में वो water logging के साथ अफेक्टेड है, जबकि तीस लाख एकड़ ज़मीन जो है, थर्टी लाख एकड़, ये हमारे पास अनकल्टीवेबल है और अब हम उसे काश्त नहीं कर पा रहे। और पंजाब की अगर हम बात करें तो seventy thousand acres of land जो है वो हमारे पास हर साल water logging की वजह से अफेक्ट होती है। थर्टी एट परसेंट पाकिस्तान की जो इरीगेटेड लैंड है वो हमारे पास water logging से डैमेज हुई। फोर्टीन परसेंट ज़मीन जो है वो हमारे पास Salinity की वजह से डैमेज हुई है या Salinity के साथ अफेक्टेड है। और सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की फोर्टी फाइव परसेंट लैंड जो है वो हमारे पास कल्टीवेबल है। सिर्फ सिंध की अगर हम बात करते हैं तो सिंध के अंदर फिफ्टी थ्री परसेंट लैंड जो हमारे पास मौजूद है वो अनकल्टीवेबल है और हम अब वहाँ पे कोई चीज़ जो है वो काश्त नहीं कर पा रहे। और उसकी वजह क्या है? सिर्फ और सिर्फ यही water logging और Salinity. ये हमारे पास एक जो पिक्चर दिखाई गई है ये हमारे पास इंडस बेसन की पिक्चर है और जहाँ पे ये सफ़ेद कलर का आपको क्या थोर नज़र आ रही है जिसे Salinity कहते हैं वो नज़र आ रही है। Water logging के कॉजेज़ की अगर हम बात करते हैं तो ये चंद एक कॉजेज़ हमारे पास मेंशन किए हुए हैं कि सबसे पहला कॉज है सीपेज फ्रॉम कैनाल्स, कैनाल्स के किनारों से पानी जो है वो बह निकलना। उसके बाद ओवर irrigation, ज़मीनों को बहुत ज़्यादा पानी देना, रेनफॉल, बारिश होना, फ्लड्स, पुअर वाटर मैनेजमेंट और hard pan at canal bed, railway lines या रोड जो हैं ये, इनको हम further one by one discuss करते हैं। सीपेज फ्रॉम कैनाल्स के जो हमारे पास नहरें हैं या हमारे पास जो नाले हैं उनके किनारों से यूजुअली हमारे पास पानी जो है वो क्या हो जाता है, बह निकलता है और एज अ रिज़ल्ट साथ वाले जो एरियाज़ हैं उनको अफेक्ट करता है। Excessive seepage from unlined canal system and water courses results in the rise of water table leading into water logging. दूसरा जो है that is rainfall. जब बारिशें होगी तो डेफिनेटली पानी किसी जगह पे इकट्ठा होगा। और पाकिस्तान के अंदर ज़मीन की अगर हम बात करें तो वो ऐसी ज़मीन नहीं है कि पानी अगर कहीं पे बारिशें हो रही हैं तो वो पानी बह कर किसी समंदर या नदी नाले की तरफ चला जाए। यूजुअली वो पानी मैदानी इलाकों में ही खड़ा रहता है और एज अ रिज़ल्ट क्या होता है, आपके पास water logging का सबब बनता है। और रेनी सीज़न के अंदर हमारे पास जो ज़मीन की सबसे अपर वाली लेयर है उसमें पानी बहुत ज़्यादा होता है और चूँकि ये बहुत नीचे तक परकोलेट नहीं कर पाता, सिर्फ ऊपर वाली लेयर के अंदर ही मौजूद रहता है, तो सबसे अपर या टॉप मोस्ट लेयर जो है वो हमारे पास सैचुरेटेड विद वाटर होती है।
इसी तरह फ्लड्स जो हैं वो भी हमारे पास बहुत ज़्यादा डैमेज कॉज करते हैं या water logging का सबब बनते हैं। जब कभी बारिशें बहुत ज़्यादा होंगी तो एज अ रिज़ल्ट हमारे पास दरियाओं के अंदर पानी ज़्यादा हो जाएगा। अब उन दरियाओं के अंदर जो पानी मौजूद है उसको मैनेज करने के लिए हमारे पास यूजुअली कोई प्रॉपर सिस्टम मौजूद नहीं है और उस प्रॉपर सिस्टम की गैर मौजूदगी की वजह से वो हमारे पास बारिशें जो हैं वो रहमत की बजाय ज़हमत बन जाया करती हैं। पुअर वाटर मैनेजमेंट के हमारे पास जो किसान हैं वो पानी को वाइजली इस्तेमाल नहीं करते। अगर वो वाइजली इस्तेमाल करें तो हमारे पास पानी बहुत ज़्यादा है। चूँकि वाइजली इस्तेमाल का मतलब ये हुआ कि कुछ जगहें ऐसी हैं जहाँ पे पानी बिल्कुल ही मौजूद नहीं है, जहाँ पे irrigation का कोई प्रॉपर सिस्टम मौजूद नहीं है, और जहाँ पे irrigation का सिस्टम मौजूद है वहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा वेस्ट हो रहा होता है। जहाँ पे पानी एक्स्ट्रा मिकदार में मौजूद है वहाँ पे लोग क्या कर रहे हैं, अपनी ज़मीनों को बहुत ज़्यादा पानी लगाए जा रहे हैं, अपनी फसलों को बहुत ज़्यादा पानी लगा रहे हैं। तो एज अ रिज़ल्ट वो क्या करेगी, हमारे पास water logging का सबब बनेगी। इसी तरह अगला हमारे पास जो पॉइंट है that is by breaking hard pan at a canal bed. ज़मीन जो है हमारे पास है कैनाल के नीचे सतह वाली ज़मीन, वो हमारे पास हार्ड हुई होती है, सख्त होती है, और हम यूजुअली क्या करते हैं कैनाल की खुदाई के दरमियान उसके उस हार्ड पैन को ब्रेक कर दें। ऊपर से तो हम रेत तो उठा ही रहे हैं, रेत के बाद नीचे हमारे पास होता है हार्ड पैन, हम उस हार्ड पैन को डैमेज कर देते हैं और वो हार्ड पैन एक्चुअली क्या कर रहा होता है, पानी को नीचे सीप इन होने से बचाता है। जब वो हार्ड पैन ब्रेक हो जाएगा तो उस हार्ड पैन के ब्रेक होने की वजह से पानी सीप इन हो जाएगा और वहाँ पे ये हमारे पास साथ वाले एरियाज़ में क्या बनेगा, water logging का सबब बनेगा। इस तरह रेलवे लाइंस या रोड्स हमारे पास बाज़ दफ़ा क्या कर रहे होते हैं कि पानी के ट्रैक को डिस्टर्ब करते हैं। अगर पानी के ट्रैक को डिस्टर्ब किया जाएगा तो वो हमारे पास भी बाज़ दफ़ा water logging का सबब बन सकता है। The construction of railway lines and roads and other development schemes in the flood plains has interrupted the passage of run of water at many places. The water remains collected in ponds, especially in rainy season. This water percolates into the soil and rises water. कि ये हमारे पास जो रोड्स हैं या रेलवे लाइंस जब आप बनाते हैं तो वो क्या करते हैं, रन ऑफ वाटर को इकट्ठा कर देते हैं और वो नदी नालों की या जोहड़ की शक्ल जो है इख्तियार कर लेता है और एज अ रिज़ल्ट वो हमारे पास ज़मीन में पर्कुलेट कर जाएगा और उससे वाटर टेबल हमारे पास हाई हो जाएगा।
इसी तरह देखते हैं कि प्लांट्स के ऊपर क्या इफेक्ट है हमारे पास water logging का और Salinity का। अगर water logging की हम बात करें तो इससे हमारे पास प्लांट्स जो हैं उनके लिए वाटर तो बहुत ज़्यादा मिकदार में मौजूद होता है, लेकिन ऑक्सीजन जो है वो कम हो जाती है। रूट्स के पास ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं होती, एज अ रिज़ल्ट प्लांट की ग्रोथ जो है वो हमारे पास रिटार्ड हो जाती है। और दूसरे पॉइंट में हम देख सकते हैं plant growth is affected and under certain conditions will even lead to premature plant death, कि अगर water logging होगी, पानी ज़्यादा मिकदार में मौजूद होगा तो वो हमारे पास प्लांट ग्रोथ को अफेक्ट करता है और बाज़ दफ़ा तो प्रीमेच्योर डेथ जो है उसका काज भी बनता है। इस तरह वाटर लॉग्ड सीडलिंग्स जो हैं वो हमारे पास इमर्ज होने से पहले ही या तो मर जाएंगी, डेथ हो जाएगी उनकी, यानी प्लांट हमारे पास बनेगा नहीं सीडलिंग से, या फिर अगर प्लांट बनता भी है तो that shows nitrogen deficiency symptoms. और प्रोलॉन्ग्ड water logging जो है वो हमारे पास रूट डेथ कॉज करती है, और अगर प्लांट की रूट डेथ जो है हो जाएगी तो डेफिनेटली प्लांट हमारे पास एज अ रिज़ल्ट डाई कर जाएगा, मर जाएगा और वो ग्रो नहीं कर पाएगा। ये हमारे पास वाटर लॉग सॉइल और नॉर्मल सॉइल के में डिफरेंस किया हुआ है कि अगर हमारे पास वाटर मौजूद होगा तो वहाँ पे ऑक्सीजन जो है वो नहीं जा पाएगी और रूट्स के लिए ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं होगी और एनारोबिक कंडीशंस जो है वो इस्टेब्लिश हो जाएंगी। हम उस वाटर लॉग सॉइल को रिक्लेमेट कैसे कर सकते हैं, किस तरह से हम उसको बेहतर बना सकते हैं, तो ये कुछ तरीके हमारे पास हैं। सबसे पहला है लाइनिंग ऑफ कैनाल। हम कैनाल जो हैं उसके साइडों को और उसके पैन को कोशिश करें कि पक्का कर दें ईंटों के साथ, सीमेंट के साथ, ताकि पानी जो है वहाँ से सीप आउट ना कर सके। टॉलरेंट ट्रीज़ हम ग्रो करवाएं, टॉलरेंट क्रॉप्स ग्रो करवाएं। scarp प्रोग्राम हमारे पास वापडा का जो था, और ट्यूबवेल्स हम इस्तेमाल करें ताकि ज़मीन में से पानी निकाला जाए और वाटर टेबल कम हो जाए। प्रॉपर सरफेस रन ऑफ होना चाहिए और वाटर मैनेजमेंट जो है वो प्रॉपर होनी चाहिए। लाइनिंग ऑफ कैनाल्स कि हम अगर पानी की जो water logging है उसको मिनिमाइज़ करना चाह रहे हैं तो हमें चाहिए कि कैनाल्स के जो बेड्स हैं, साइड्स हैं, बैंक्स हैं, उनको हम ब्रिक की लाइनिंग के साथ या सीमेंट की लाइनिंग के साथ प्रमोट करें ताकि पानी जो है वो हमारे पास वहाँ से बह ना निकले, सीप आउट ना हो सके, और इस तरह से water logging जो है वो हमारे पास कंट्रोल में रहेगी और irrigation के लिए हमारे पास पानी जो है वो भी वाफर मिकदार में होगा और पानी हमारे पास ज़ाया नहीं होगा। लाइनिंग के क्या एडवांटेजेस हैं इनको हम ज़रा देख लेते हैं। Prevent seepage through surface of the canal, के सरफेस से हमारे पास सीपेज नहीं होगा, उसके बाद water logging नहीं होगी और हमारे पास एरिया जो है कल्टीवेशन के लिए वो बढ़ जाएगा क्योंकि पानी हमारे पास वेस्ट नहीं होगा। और दूसरी बात, हमारे पास जो चैनल्स हैं या हमारे पास जो नदी नाले हैं उनकी लाइफ जो है और मेंटेनेंस कॉस्ट जो है वो कम हो जाएगी।
टॉलरेंट ट्रीज़ हम ग्रो करवाएं, ऐसे पौधे जो हमारे पास water logging या ज़्यादा पानी की मिकदार में भी ग्रो कर सकते हैं, जैसे यूकलिप्टस हो गया, विलोज हो गए। इस तरह के पौधे अगर हम हाई मॉइस्चर वाली जगह पे ग्रो करवाते हैं तो वो बड़ी आसानी के साथ ग्रो कर जाएंगे। टॉलरेंट क्रॉप्स हम इस्तेमाल करें, ऐसी क्रॉप्स जो water logging वाले एरियाज़ में ग्रो कर सकती हैं, जैसे कि राइस, ओट्स वगैरह की फसलें जो हैं उन्हें पानी ज़्यादा चाहिए होता है, तो हम कोशिश करें कि ऐसी फसलें हम ऐसी जगह पे ग्रो कर लें जहां water logging मौजूद हो, ताकि हमें फ़ायदा हो सके। scarp प्रोग्राम जो हमारे पास है नाइनटीन फिफ्टी एट के अंदर वापडा की तरफ से इनिशिएट किया गया, Salinity control and reclamation project. और ये हमारे पास क्या था, ट्यूबवेल्स की हेल्प से ज़मीन के अंदर जो एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ वाटर है, एक्स्ट्रा वाटर टेबल है, उसको रिमूव करना। scarp प्रोग्राम नाइनटीन सिक्सटी वन के अंदर लॉन्च किया गया, scarp वन, जिसके अंदर twenty one hundred public tubewells थे और one point four million acres of water logged area Punjab के अंदर उसको कवर किया गया था। और उसके बाद ग्यारह एडिशनल मेजर और कई माइनर स्कार्प्स जो हैं वो भी इस्तेमाल किए गए, डेवलप किए गए, और टोटल उन्होंने बारह हज़ार पाँच सौ ट्यूबवेल्स जो हैं लगाए। Moreover about seventy five percent of the scarp tubewells are located in Punjab, यानी सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा ट्यूबवेल्स जो हैं पाकिस्तान में वो पंजाब के अंदर मौजूद हैं। ट्यूबवेल्स की हेल्प से हम किस तरह से water logging को जो है कम कर सकते हैं। ट्यूबवेल के बारे में हम जानते हैं कि ये एक ऐसी डिवाइस है जो ज़मीन में से अंडरग्राउंड वाटर को निकालती है, ठीक है। तो अब हम एक्चुअली क्या चाह रहे होते हैं, वाटर लॉग्ड सॉइल में से हम पानी को ही रिमूव करना चाह रहे हैं। उस पानी को रिमूव करके हम ऐसी जगह पे इस्तेमाल कर लेंगे जहां हमें irrigation के लिए वाटर चाहिए होगा। तो ये हमारे पास एक बेहतरीन तरीका होगा water logging soil, water logged soil जो है उसको रिक्लेमेट करने का। प्रॉपर सरफेस रन ऑफ जो है वो हमारे पास मौजूद होना चाहिए। जैसे हमने पहले भी कहा कि पाकिस्तानी सॉइल हमारे पास फ्लैट है और यहाँ पे इस तरह की हमारे पास जियोग्राफी मौजूद नहीं है कि पानी अगर बारिशें हों तो वो सारे का सारा पानी समंदर में या नदी नालों में चला जाए। मैदान होने की वजह से वो पानी हमारे पास वहीं पे रह जाता है और उसके लिए हमें कोई ना कोई प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम करना चाहिए। वाटर की मैनेजमेंट हमारे पास होनी चाहिए। जो किसान हैं उनको सिखाना चाहिए कि भाई आपने किस तरह से पानी को इस्तेमाल करना है। कोशिश करें कि हम, जैसे ये हमारे पास पिक्चर में दिखाया गया है कि नालियाँ बनाएं और उसमें हम पानी लगाएं ताकि पौधों को पानी मिले और पानी वेस्ट ना हो। एक्सेसिव irrigation जो है हम उससे अवॉइड करें, क्योंकि एक्सेसिव irrigation से या ज़्यादा पानी लगाने से भी फसलों का फ़ायदा नहीं बल्कि नुकसान ही होता है। और हमें चाहिए कि मॉडर्न irrigation की जो टेक्निक्स हैं उन्हें हम डेवलप करें।
ये डिफरेंट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस की लिस्ट दी गई है जो हमारे पास पाकिस्तान के अंदर water logging और Salinity को कंट्रोल करने के लिए काम कर रही हैं। पाकिस्तान एग्रीकल्चरल रिसर्च काउंसिल, जिसे पी ए आर सी कहते हैं, इस्लामाबाद के अंदर। SCARP Monitoring Organisation S M O Lahore, International Water Logging and Salinity Research Institute Lahore, Directorate of Land Reclamation Punjab Lahore, Punjab Irrigation Research Institution Lahore, Forest Research Institute Peshawar, Soil Survey of Pakistan which is in Lahore and various universities of Pakistan. ये जो हमने डाटा अभी तक देखा, इसका रिसोर्सेज हमारे पास ये हैं। Report and recommendation of the President to the Executive Directors on proposal credit for scarp transition pilot project, Pakistan Geographical Reviews report volume fifty eight number one and two in two, uh, published in two thousand three, and Botany paper D by Doctor Hamad Ashraf which is published by Karwan Books. Thank you so much और मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।